नमस्कार, मैं निरंकार और प्रीलिम्स बूस्टर प्रोग्राम में आप सबका स्वागत है। प्रश्न दिया गया है, उपराष्ट्रपति से संबंधित प्रश्न है, इसको हम लोग आ, देखते हैं। दिया गया है उपराष्ट्रपति से संबंधित, तो देखिए वाइस प्रेसिडेंट को दिमाग में लाना है। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सत्य नहीं है, यानी कि आपको असत्य कथन की पहचान करनी है, जो इनमें से गलत कथन होगा उसी को आपको ढूंढना है। कह रहा है इसका चुनाव भी उसी निर्वाचक मंडल से होता है जिससे राष्ट्रपति का, मतलब यह कह रहा है कि राष्ट्रपति का निर्वाचक मंडल और उपराष्ट्रपति का निर्वाचक मंडल दोनों एक ही होता है। तो आप कहेंगे यह तो कथन गलत हो जाएगा, क्योंकि अगर हम देखें निर्वाचक मंडल तो एक तरफ हम अगर प्रेसिडेंट लिख देते हैं और एक तरफ हम लिख देते हैं वाइस प्रेसिडेंट। देखिए ध्यान से, तो इसमें कौन-कौन होता है, आप कहेंगे इसमें लोकसभा, राज्यसभा और विधानसभा, राज्यों की विधानसभाएं। और विधानसभाओं में आप याद रखिएगा दिल्ली और पांडिचेरी, इन दोनों की भी विधानसभा है। तो इन सभी के निर्वाचित सदस्य जो होते हैं वो चुनते हैं किसको, राष्ट्रपति को। यानी निर्वाचक मंडल जो राष्ट्रपति का है वो ये है। बशर्ते वाइस प्रेसिडेंट में थोड़ा अलग है, इसमें क्या है, इसमें लोकसभा और राज्यसभा के सभी सदस्य, बहुत ध्यान समझिएगा, यानी कि इसमें केवल निर्वाचित सदस्य होंगे, मनोनीत सदस्य इसमें नहीं हो सकते। इसमें चाहे मनोनीत हो चाहे निर्वाचित हो, लोकसभा और राज्यसभा के सभी सदस्य मिलकर के उपराष्ट्रपति का चुनाव करते हैं, इस बात को ध्यान में रखना है। तो ये बहुत ही अलग है। इसका इलेक्टोरल कॉलेज ये हो गया और इसका इलेक्टोरल कॉलेज ये हो गया, निर्वाचक मंडल दोनों का बहुत डिफरेंट है। तो इस आधार पर आप ध्यान दीजिएगा कि ये वाला कथन हमने क्या कर दिया, गलत कर दिया। इसके बाद उपराष्ट्रपति पद का संविधान में वेतन का प्रावधान नहीं है, बल्कि वह राज्यसभा के सभापति के रूप में वेतन प्राप्त करता है। अब ध्यान दीजिएगा, जो ये पद हमारे यहाँ वाइस प्रेसिडेंट का है, ये बेसिकली लिया गया है कहाँ से, यूएसए से, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका। और यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका में हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव और सीनेट होता है, तो जो सीनेट होता है ये हमारे यहाँ की राज्यसभा जैसी है, वहाँ पर वाइस प्रेसिडेंट जो होता है इसकी अध्यक्षता करता है बैठक की। तो ऐसे ही हमारे यहाँ भी वाइस प्रेसिडेंट जो होता है वो राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष माना जाता है, या आप कह सकते हो सभापति माना जाता है। ध्यान दीजिएगा, यानी जो भी भारत का उपराष्ट्रपति होगा वो राज्यसभा का सभापति होगा, ये कहा गया आर्टिकल 89 और 64, ये दोनों मिलाकर के अगर पढ़ेंगे तो इसमें कहा जाता है कि जो भारत का उपराष्ट्रपति होगा वह पदेन सभापतित्व का भी कार्य करेगा राज्यसभा के। अब ध्यान देने वाली बात यह है कि जो प्रेसिडेंट को अगर देखें तो ये संविधान में अनुच्छेद 63 में दिया गया है कि भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा। तो ध्यान दीजिएगा कि जो वेतन भत्ता इसको मिलता है वो वेतन भत्ता मिलता है सभापति के रूप में, ना कि उपराष्ट्रपति के रूप में। तो अगर आपसे पूछे कि उपराष्ट्रपति का वेतन कितना है और ब्रैकेट में, अ, ऑप्शन में दे दे 2 लाख, 4 लाख, 5 लाख, शून्य, तो आप क्या मारेंगे? शून्य मारेंगे, क्योंकि उपराष्ट्रपति को वेतन नहीं होता है। वह किसको मिलता है? राज्यसभा के सभापति के रूप में वेतन मिलता है। ध्यान दीजिएगा, उन्नीस सौ सत्तानवे में इसके लिए एक प्रावधान और किया गया, क्योंकि मूल संविधान में इनकी पेंशन की व्यवस्था नहीं थी, उपराष्ट्रपति की पेंशन की व्यवस्था ही नहीं थी। तो 1997 में पेंशन की भी व्यवस्था इनकी करेगी, करी गई, ये ध्यान रखिएगा। और वर्तमान में जो वाइस प्रेसिडेंट का वेतन है वो कितना है, आप या, या आप कह सकते हैं सभापति का राज्यसभा के कितना वेतन है, आप कहेंगे 4 लाख। तो आप कहेंगे प्रेसिडेंट का कितना है, तो आप कहेंगे 5 लाख। आप कहेंगे पीएम का कितना होता है, तो ये याद रखिएगा 2 लाख। ये सब वेतन सैलरी है, इसको आप करंट से आप अपडेट कर लीजिएगा, ठीक है। आगे देखिए, तो यह कथन क्या है, उपराष्ट्रपति पद का संविधान में वेतन का प्रावधान नहीं है, बल्कि वह राज्यसभा के सभापति के रूप में वेतन प्राप्त करता है। तो यह भी कथन क्या है, यह कथन सही हो जाएगा। फिर है उपराष्ट्रपति को पद से हटाने के लिए 14 दिन की पूर्व सूचना पर प्रस्ताव सर्वप्रथम राज्यसभा में ही लाया जाएगा। अब ध्यान दीजिएगा, चूंकि ये उपराष्ट्रपति जो होता है वो सभापति होता है राज्यसभा का, इसलिए अगर इसको पद से हटाना है तो कुछ नहीं करना है, 14 दिन की पूर्व सूचना पर प्रस्ताव पहले सर्वप्रथम प्रस्ताव जो होगा, ये ध्यान देने वाली बात है, ये राज्यसभा में ही आएगा, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, लोकसभा में नहीं आ सकता पहले। और राज्यसभा में ये पास करना पड़ेगा किससे? प्रभावी बहुमत से। प्रभावी बहुमत क्या होता है? प्रभावी बहुमत का मतलब होता है कि जो सदन को चलाने के लिए कोरम होता है टेन परसेंट होता है, यानी कि सदस्य जो जो सदन होता है, जैसे राज्यसभा है, अब राज्यसभा के जो सदन की संख्या है उसमें से अगर दस परसेंट लोग उपस्थित हैं तो कोरम पूरा हो गया, तभी कार्रवाई शुरू होती है। बैठक जो शुरू होती है उसमें कोरम पूरा होना जरूरी है। तो दस परसेंट अगर सदस्य हैं तो कोरम पूरा हो गया। तो अब उसमें से जितने भी हों, दस हैं, जिसमें भी चालीस हैं, पचास हैं, जो भी हैं, ये दस परसेंट से कम नहीं होने चाहिए बस। अगर वो उपस्थित हैं, उसमें से अगर आधे से अधिक इस पक्ष में या प्रस्ताव को सहमति दे देते हैं तो यहाँ से ये पास माना जाएगा। इसके बाद ये जाएगा कहाँ पर? आप कहेंगे लोकसभा में जाएगा, और लोकसभा में ये साधारण बहुमत से पारित होगा, और जैसे ही ये साधारण बहुमत से पारित होगा, वाइस प्रेसिडेंट का पद क्या हो जाएगा? समाप्त हो जाएगा। तो यह प्रक्रिया है, ध्यान रखिएगा। राष्ट्र उपराष्ट्रपति उपराष्ट्रपति की अगर मृत्यु हो जाए या त्याग पत्र दे दें, किसी तरीके से पद अगर बीच में खाली हो जाता है, तो जैसे राष्ट्रपति का क्या होता है कि राष्ट्रपति की अगर मृत्यु हो जाए या कुछ हो जाए और छः महीने से अधिक का समय बचा है, तो छः महीने के भीतर क्या चुनाव आपको कराना होगा। लेकिन वाइस प्रेसिडेंट के साथ ऐसा नहीं है कि छः माह के भीतर चुनाव कराना अनिवार्य ही है, कोई जरूरी नहीं है, क्योंकि संविधान में ये बहुत महत्वपूर्ण पद नहीं है, इसलिए छः माह के भीतर चुनाव कराना अनिवार्य नहीं है इनकी मृत्यु या इस्तीफा दे देने पर। इस बात को भी आपको ध्यान में रखना है। अब कुछ और बातें आपको समझा देते हैं। इसे देखिए, उपराष्ट्रपति का जो चुनाव होता है इसको लड़ने के लिए बीस प्रस्तावक की जरूरत होती है और बीस समर्थक चाहिए, यानी चालीस मेंबर की व्यवस्था कर लीजिए लोकसभा राज्यसभा में से मिला करके, तो आप उपराष्ट्रपति का चुनाव लड़ सकते हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। एक तो ये फैक्ट आपको ध्यान में रखना है, बीस समर्थक और बीस प्रस्तावक। हमने कहा कि जो इलेक्टोरल कॉलेज होता है उसमें लोकसभा राज्यसभा के सभी सदस्य मिलकर चुनाव चुनते हैं, और जीतने के लिए पचास परसेंट से अधिक मत मिलना चाहिए तो उपराष्ट्रपति का चुनाव हो जाएगा। इस बात को भी ध्यान में रखिएगा। उपराष्ट्रपति का चुनाव कौन व्यक्ति लड़ सकता है, यानी अगर योग्यता थोड़ा सा हम समझ लें तो योग्यता में वही होगा, क्या हो, भारत का भाई क्या होना चाहिए, भारत का नागरिक होना चाहिए। और दूसरा क्या है इंपॉर्टेंट कि पैंतीस वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो और राज्यसभा सदस्य बनने की योग्यता रखता हो। राज्यसभा सदस्य बनने की योग्यता अगर रखता है तो वो बन सकता है। तो ये सब कुछ बातें हैं, इसको आपको ध्यान में रखना है। अब प्रश्न को सॉल्व करते हैं, देखिए ध्यान से।
तो यह चौदह दिन की पूर्व सूचना पर राज्यसभा में ही प्रस्ताव लाया जाएगा, यह भी कथन सही है। उपराष्ट्रपति की मृत्यु त्यागपत्र के कारण पद रिक्तता की स्थिति में छह माह के भीतर चुनाव कराना आवश्यक नहीं है, तो ये भी बात सही है, चुनाव कराना आवश्यक नहीं है। राष्ट्रपति का है, बाकी और पदों का है, लेकिन उपराष्ट्रपति का छह माह के भीतर चुनाव कराना कोई जरूरी नहीं है। तो अगर हम इसमें देखें कि कौन सा सत्य नहीं है, तो आप कहेंगे पहला वाला कथन इसमें सत्य नहीं है, बाकी सारे कथन सत्य हैं, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा पहला एक।